वेल्कम फ्रेंड्स तु थे न्यूकामरा.डॉटकॉम हिंदी चैनल और मुझे कई सारे कोईस्टन्स आ रहे हैं कि डी सेवन फिफ्टी लें या निकॉन का जेट सिक्स लें वेडिंग फोटोग्राफी के लिए और ये कोईस्टन्स की तादात काफी जादा है तो ये कन्फ्यूजन को मुझे दूर करना है तो सबसे पहले हम सुरू करते हैं कि भाई D750 और Z6 में सबसे बड़ा डिफ्रेंस क्या है तो निकॉन का T750 मुझे आज भी याद है सेप्टमबर 2014 में अनौंस हुआ था लग लग 5 साल हो चुके हैं उसके अनौंसमेंट को और अग अधर काफी जादा डवलेप्मेंट हुई है इन 5 सालों में खासकर जब से सोनी ने इंटर गिया अपने मिररलेस कामरेस को लेकर तो बाकी सारे कंपी जैसे कैनन होई निकॉन होई वो भी अब मिरलेस के सिप में जंद कर गए हैं काफी अच्छी टेक्नलोजी के साथ तो सब जए से उंपार्टर्टेट जिज जो पहली ये है कि निकॉन का से अ ये कम आ५ ऑली ये कि निकॉन का सब्स् Germ 9 2 ऑक्ते मौन के साथ आए जजमों जोकी अब निकॉन का फूचर मांट होगा तो ये जो है एक फूचर का क्यामरा और इसमें अगर हम इनवेस्ट करते हैं तो क कुछ चंद सालों बाद आप चाहेंगे कि नहीं बॉड़ी आप लें पर्चिस करें और प्लेस करें तो यहां पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि कि आम रा तो जिस्ट डोर वेफ इंवेस्टमेंट पिर तो आपको लेंसे सेसरीज बाकी साली चीज में भी इंवेस्टमें नहीं कर दें तो टेकनोलोजिकल एज जो है निकॉन D750 की वो सेट सिक से काफी जादा है अब हम बात करते हैं प्राइज डिफरेंस की तो निकॉन की अगर वेबसाइट में हम जाते हैं तो जेट सिक्स कैमरा 24-70 mm लेंस के साथ 1,90,000 के राउंड फ्रेम में मिल जाता है वही अगर हम D750 कैमरा लें 26-17 mm वियर लेंस के साथ तो हमें ये 1,60,000 ये 2,60,000 के लगवग भी मिल जाता है यहां पर हमें 30-40,000 के आसपास जो डिफरेंस है वो फेस करना पढ़ रहा है निकॉन का D750 एफ़रड़िबल है कमपेर तो Z6 तो ये हो गई प्राइस डिफरेंस इन दो कैमरे के बारे में अब हम बात करते हैं कि major specification differences क्या है इन दो कैमरों में तो सबसे पहले बात करते हैं sensor के साथ तो Nikon ने Z6 में काफी advanced sensor लगाया है अब ये किस तरह से advanced है मैं आपको सम्झाने की कोशिस करता हूं देखिए सबसे पहले तो एक hybrid auto focusing sensor है इसमें Nikon ने 273 auto focusing points को fabricate क किया है तो इससे सबसे ज्यादा advantage हमें कहां मिलता है हमें live view shooting में मिलता है हमें video recording में मिलता है अगर आप viewfinder के अगर आप viewfinder से suit करें आप display screen के through still images ले या video record करे auto focusing performance down नहीं हो नहीं है आपको same blazing fast auto focusing speed मिलेगी हर समय D750 के साथ ऐसा नहीं है D750 तभी तग तेज autofocus आपको देता था जब तक कि आप viewfinder के through suit कर रहे हैं जब तक कि उसका phase autofocusing module active है जहां आप display पे गए display के through आपने चाहा कि हम still image suit करें या video record करें तो जो autofocusing performance है वो contrast detect autofocus पे shift हो जाती है और उसके बाद आपको slow and sluggy से performance मिलती है तो यहां सबसे बड़ा एडवांस टेज निकॉन के mirrorless camera के साथ यह है इसमें हमें hybrid autofocusing मिल रही है 273 autofocusing points हमें मिल रहे हैं जो कि हर समय work करेंगे चाहे हम किसी भी mode में से उट करने हैं दूसरी सबसे important चीज इस camera में कि sensor safety image stabilization है अब आप prime lenses यूज करें पुरानी prime lenses इनी टाइम 5 stop sensor safety image stabilization के करीब आपको मिल जाना है बाकी खूबियों की बात करें तो क्योंकि इसमें image processor भी नया है तो इन दोनों के combination से हमें ISO performance में काफी ज्यादा boost मिलती है दूसरी चीज की इसमें continuous autofocusing speed जो है वो लगवें 12 frames per second है जो कि लगवें 2x more head D750 से वीडियो की बात AF system का backup रहेगा तो इसमें AF performance blazing fast होनी है दूसरा सबसे बड़ा backup रहेगा आपका image stabilization का तो वीडियो recording भी इस camera से बहुत ही ज्यादा अच्छी होगी तो अगर आप either still suit करते हैं या फिर आप hybrid shooter है वीडियो शूट करते हैं Z6 एक बहुत ही अच्छा camera है आज की date में मालनी जी आ एक साल बाद हमें video की demands आई हमें अपने camera से video लेना है तो यह camera हर वक्त और हर समय capable रहेगा आपको backup देने के लिए तो technologically अगर हम बात करें तो यह D750 से हर छेतर में हर specs में उम्दा है और हम यह भी बात कर लेते कि मुझे problem कहां लगती है Nikon के Z6 camera में अगर हम सही में D750 के साथ compare करें तो तो सबसे बड़ी problem है वो है battery life जो battery life है Z6 की वो लगवग 300-400 shots तक limited है हाला कि जो SEPA rating रहती है उससे कहीं ज़्यादा आपको यह camera देते हैं real life में मैंने use किया है तो मैं बता रहा हूँ दूसरी सबसे बड़ी बात है कि D750 की जो है वो 1000 प्लस आपको shorts मिलती है तो charge and forget के लगवग रहता है कि बाई एक बार charge किया तो लगवग at least one day तो आराम से निकल जाएगा D750 आपको काफी ज़्यादा backup देता है तो यहाँ पी एक problem है कि Z6 का backup उतना अच्छा नहीं तो आपको अपने साथ extra backups रखना पड़ेगा यह problem है Z6 के साथ और कोई problem नहीं प्राइसिंग थोड़ी से जादा है लेकिन यह आपको investment को secure करेगा यह ज़रूरी है इस समय के लिए कि थोड़ी जादा आप invest करें Z6 पर क्योंकि आप थोड़ा पैसा यहाँ भी बचाएंगे तो चार साल बाद अगर मालीजे आप इसमें lenses और accessories में invest करें तो सारा पैसा आपका waste होना है क्योंकि जो DSLR maker है मैं सबको पता है इस वक्त कि वह mirrorless industry की तुरफ shift हो रहे हैं तो आपको भी अपना पैसा जो है mirrorless zone में invest करना चाहिए instead of DSLR zone तो best wedding photography camera कौन सा है अगर हम D750 और Z6 के बारे में बात करें तो of course Nikon का Z6 आप Z6 पर ज camera को enjoy करें कोई मी question हो वीडियो से related तो आपको comment section में हमें बता सकते हैं इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धनिवाद वीडियो अच्छा लगा हो तो like कर दीजिए और चैनल में latest update चैनले के लिए subscribe करें thank you very much for watching this